Hello everyone. In this video we will start with chapter number 5 of science of class 7th. इस वीडियो में और इसके आने वाले सभी पार्ट्स में हम इस चैप्टर को कम्प्लीटली डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं chapter number 5, acids bases and salts. इन तीनों वर्ड्स के मतलब जानने से पहले हम कुछ सब्सटेंसेस के टेस्ट को रिकॉल करेंगे जो हम अपनी डेली लाइफ में यूज़ करते हैं, खाते हैं, या जो सब्सटेंसेस एडिबल होते हैं जिनका टेस्ट हमें पता होता है। तो यहाँ पे कुछ सब्सटेंसेस के नाम दिए गए हैं। Lemon, tamarind, common salt. Tamarind यानी कि इमली, कॉमन सॉल्ट वो नमक जो हम रेगुलरली अपने घरों में यूज़ करते हैं, शुगर, विनेगर, विनेगर यानी कि सिरका। तो ये सब्सटेंसेस का जो टेस्ट होता है, क्या इनका सबका टेस्ट सिमिलर होता है या फिर डिफरेंट होता है, तो ये जानेंगे हम इस टेबल के थ्रू। एक टेबल में कुछ सब्सटेंसेस दिए गए हैं, 5.1 टेबल है यहाँ पर। लेकिन इन सब्सटेंसेस के टेस्ट को जानने से पहले हमें कुछ प्रिकॉशंस हैं जिन्हें हम फॉलो, हमें फॉलो करना है। फर्स्ट पॉइंट है, हमें ये ध्यान रखना है कि जो सब्सटेंसेस हमें टेस्ट करने हैं या टच करने हैं, हमें पहले किसी से पूछना होगा। बिना किसी से पूछे या बिना कुछ जाने आप किसी भी सब्सटेंस को टेस्ट नहीं करेंगे और ना ही उसे टच करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं टेबल नंबर 5.1। यहाँ पर आप लेफ्ट हैंड साइड में कुछ सब्सटेंसेस के नेम देख पा रहे हैं। फर्स्ट इज़ लेमन जूस। इनका आपको टेस्ट बताना है कैसा होगा। लेमन जूस ये कैसा होता है? सोर होता है यानी कि खट्टा होता है टेस्ट में। ऑरेंज जूस ये भी सोर होता है। विनेगर इसका टेस्ट भी सोर होता है। दही यानी कि कर्ड ये भी खट्टी होती है। टमरिंड इसका टेस्ट भी सौर है। शुगर इसका जो टेस्ट होता है वो स्वीट होता है। कॉमन सॉल्ट इसका टेस्ट सॉल्टी होता है यानी कि नमकीन होता है। आंवला ये भी टेस्ट में खट्टा होता है यानी कि सौर। बेकिंग सोडा इसका जो टेस्ट होता है वो बिटर होता है, इट मीन्स कड़वा होता है। ग्रेप्स इसका टेस्ट सौर होता है। अनराइप मैंगो यानी कि कच्चा आम, इसका टेस्ट भी कैसा होता है? सोर होता है। तो इस टेबल से हमें रिजल्ट क्या मिलता है? हमें ये पता चलता है कि जो रेगुलरली हम सब्सटेंसेस यूज़ करते हैं इन सब के 4 टाइप्स के टेस्ट होते हैं। कौन से कौन से हैं? सौर, बिटर, बिटर यानी कि कड़वा, स्वीट एंड सॉल्टी। तो ये चार तरीके के टेस्ट हैं और इनमें से हमें दो टेस्ट की यहाँ पर बात करनी है। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट टॉपिक से। हमारे 5.1 टॉपिक है acids and bases. Acids and bases क्या होते हैं? अभी आपने कुछ सब्सटेंसेस पढ़े 5.1 टेबल में। इसमें हमने curd, lemon juice, orange juice, vinegar, इन सब के टेस्ट को जब जाना था तो ये कैसा था? इनका टेस्ट सौर था। सौर था यानी कि जो ये सब्सटेंसेस सौर किस लिए हैं?
इन सब का जो टेस्ट होता है वो कैसा था? खट्टा था। क्यों था इनका टेस्ट सॉर? क्योंकि इनके अंदर प्रेजेंट होता है acids, यानी कि these substances taste sour because they contain acid. मैं ये नहीं कह रही हूँ कि जो लेमन जूस है या कर्ड है इन्हें हम एसिड कहते हैं, इनके अंदर एसिड पाया जाता है, इसीलिए ये सोर होते हैं, टेस्ट में खट्टे होते हैं। और इनका जो ये केमिकल नेचर है, इन सब्सटेंसेस का जो ये केमिकल नेचर है जिसकी वजह से ये सॉर होते हैं टेस्ट में, इस नेचर को हम क्या कहते हैं? एसिडिक कहते हैं। ये जो वर्ड है एसिड, ये हमारी लेटिन जो लैंग्वेज है उससे आया है। लेटिन वर्ड है एक एक्रे, इसका मीनिंग होता है सॉर और उसी से बना है acids. Acids जो इन सब्सटेंसेस के अंदर पाए जाते हैं वो नेचुरल acids होते हैं। अब इसके बाद बात करते हैं हम बेकिंग सोडा की। हमने टेबल में बेकिंग सोडा के टेस्ट को भी डिस्कस किया था। इसका टेस्ट सॉर तो नहीं होता। अब सॉर नहीं है इसका टेस्ट, इसका मतलब क्या है कि इसके अंदर acids तो है नहीं, तो इसका टेस्ट कैसा है फिर? इसका टेस्ट है बिटर। अब बिटर है, सॉर नहीं है, सॉर नहीं है तो एसिड नहीं है इसके अंदर। बिटर टेस्ट है तो इसका मतलब क्या है? इसके अंदर पाया जाता है बेस। और दूसरी बात इसके बारे में ये है कि जब आप इसके सॉल्यूशन को या फिर इस बेकिंग सोडा को आप अपनी फिंगर के साथ अपनी, अ, अपने हैंड पे रख के जब हम इसे फील करते हैं या रब करते हैं तो ये कैसा होता है? सोपी होता है, यानी कि स्लिपरी होता है फील करने में। तो इन दोनों के बेसिस पे हमने ये बताया कि बेकिंग सोडा के अंदर क्या पाए जाते हैं, Bases पाए जाते हैं। तो ऐसे सब्सटेंसेस जो टेस्ट करने में कड़वे होते हैं यानी कि बिटर होते हैं और फील करने में सोपी होंगे, जब हम उसे टच करेंगे तो सोपी होंगे, तो उन्हें हम Bases कहते हैं। और इनके जो नेचर होता है इन सब्सटेंसेस का, उस नेचर को हम कहते हैं बेसिक। अब क्या होता है कि हम acids और Bases पता करने के लिए हर सब्सटेंस को टच करके या उसे टेस्ट करके नहीं बता सकते, क्योंकि ये हमारे लिए हार्मफुल हो सकता है। तो बिना कुछ सोचे समझे हमें किसी भी चीज़ को टच नहीं करना है और ना ही उसे टेस्ट करना है। तो जब हम टच, टेस्ट नहीं कर सकते, टच नहीं कर सकते, तो फिर हम बताएँगे कैसे कि कोई पर्टिकुलर सब्सटेंस, अ, जो है एसिड है या फिर बेसिक है। वो हम बता सकते हैं एक स्पेशल सब्सटेंस की हेल्प से, जिन्हें हम कहते हैं इंडिकेटर्स। इंडिकेटर्स ऐसे सब्सटेंसेस होते हैं जो acids या फिर बेसिक सब्सटेंसेस में डालने के बाद ऐसे सॉल्यूशन होते हैं इंडिकेटर्स, जब हम इन्हें acids में या फिर बेसिक सब्सटेंसेस में डालेंगे तो इनका कलर चेंज हो जाता है और जिस तरीके का भी कलर आएगा उस कलर के बेसिस पर हम बताएँगे कि जो सामने हमारे, अ, जो भी सॉल्यूशन रखा है या जो भी हमारे पास सब्सटेंस रखा है वो एसिडिक है या बेसिक है। तो स्टार्ट करते हैं कुछ इंडिकेटर्स से। हमारे सिलेबस में कुछ इंडिकेटर्स दिए गए हैं, turmeric indicator, litmus indicator, China rose indicator. China rose का जो, अ, फूल होता है, आपने फ्लावर देखा होगा जिसे हम हिंदी में गुड़हल कहते हैं। तो इन तीनों को इंडिकेटर की तरह यूज़ किया जाता है और इनके बेसिस पर, इनकी हेल्प से हम बता सकते हैं कि जो सब्सटेंसेस हैं वो कैसे हैं, एसिडिक हैं, बेसिक हैं। इससे पहले कि हम इन इंडिकेटर्स की बात करें, हमारे पास कुछ एक टेबल है, उस टेबल में कुछ Acids के नाम दिए गए हैं और कुछ Bases के नाम दिए गए हैं और ये हमारे कुछ सब्सटेंसेस में पाए जाते हैं। तो देखते हैं ये कौन से कौन से हैं। फर्स्ट है एसिटिक एसिड, ये विनेगर में पाया जाता है। आपको इन सब के नेम पता होने चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट हैं। फॉर्मिक एसिड है, ये आंट स्टिंग में पाया जाता है। आंट स्टिंग इसका मतलब है जो चींटी काटती है उसके काटने के बाद हमारी स्किन में, हमारी बॉडी में वो एक एसिड को रिलीज़ करती है, जिसकी वजह से हमें इचिंग होती है या स्वेलिंग होती है, तो वो होता है acid formic acid. Citric acid, citric acid पाया जाता है खट्टी चीज़ों में, जो कुछ खाने में जो सिट्रस फ्रूट्स होते हैं जैसे ऑरेंज है, लेमन है, इनके अंदर पाया जाता है। लैक्टिक एसिड कर्ड में पाया जाता है, दही में। ऑक्सैलिक एसिड जो है ये स्पिनच यानी कि पालक में पाया जाता है। एस्कॉर्बिक एसिड, एस्कॉर्बिक एसिड का एक और नाम होता है विटामिन सी, ये आंवला में और सिट्रस फ्रूट्स में भी पाया जाता है। टार्टरिक एसिड है, टार्टरिक एसिड ये टमरिन में पाया जाता है यानी कि इमली में, ग्रेप्स में, अनराइप मैंगोज़, इन सब के अंदर पाया जाता है। तो ये सारे जो Acids हैं ये नेचुरली प्रेजेंट होते हैं, नेचर में ही प्रेजेंट होते हैं, पाए जाते हैं ये। उसके बाद है कुछ Bases के नाम यहाँ पर दिए गए हैं। फर्स्ट है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ये जो बेस है लाइम वाटर में पाया जाता है। लाइम वाटर क्या होता है कि जो सफ़ेद चूना जो होता है, जब हम उसे पानी में मिला लेते हैं और अच्छे से डिज़ोल्व कर लेते हैं, घोल लेते हैं, तो जो वो वाटर बनता है वो लाइम वाटर होता है। उसके बाद है अमोनियम हाइड्रोक्साइड, ये विंडो क्लीनर में पाया जाता है। विंडो क्लीनर जैसे कि हम घर में यूज़ करते हैं एक ऐसा लिक्विड जिसकी हेल्प से हम विंडोज़ के जो ग्लास होते हैं उनको क्लीन कर सकते हैं। उसके बाद है sodium hydroxide and potassium hydroxide, ये पाया जाता है सोप में यानी कि साबुन में। जो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड है ये पाया जाता है milk of magnesia. Milk of magnesia वो होती है जो आपने कई बार देखा होगा, एंटा एसिड टैबलेट जो होती है, जब हमें एसिडिटी हो जाती है जो हम टैबलेट लेते हैं डाइजीन की टैबलेट, उसमें पाया वो होता है मिल्क ऑफ मैग्नीशिया और उसमें पाया जाता है मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। तो यहाँ पर एक बूजो का क्वेश्चन है, can I taste all the substances, find their taste? क्या मैं हर सब्सटेंस के टेस्ट को जानने के लिए उसे टेस्ट कर सकता हूँ? तो पहेली इस बात पे कहती है no. Have you not read the question? क्या तुमने सावधानियाँ नहीं पढ़ी हैं कि हमें बिना कुछ सोचे समझे, बिना कुछ जाने हमें किसी भी सब्सटेंस को ना ही टच करना चाहिए और ना ही टेस्ट करना चाहिए, क्योंकि ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल हो सकता है। तो स्टार्ट करते हैं सेकेंड टॉपिक।